गुड आफ्टरनून बच्चों, कैसे हैं आप सब? So a very very warm welcome to my class of social science, जहाँ पे हम हिस्ट्री का चैप्टर पढ़ रहे हैं। तो आप मेरे साथ बहुत ही पिक्चराइजेशन के थ्रू बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में चैप्टर्स को समझते हैं, पढ़ते हैं और एग्जाम में प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो बच्चों मुझे कमेंट सेक्शन में बताना एग्जाम की प्रिपरेशन कैसी चल रही है, मेरी वीडियोस आपको हेल्प कर रही हैं नहीं कर रही हैं, तो let me know in the comment section कि आपको सब कुछ समझ आ रहा है। क्योंकि हम क्या करते हैं, हम एक एक दो दो टॉपिक को लेते हैं और उसको अच्छे से हिस्ट्री को कनेक्ट करते हुए हम पढ़ते हैं, ठीक है। यही हमारा कॉन्सेप्ट है। सो, हम कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं, हम class 6 का हिस्ट्री का what books and burials tells us पढ़ रहे हैं। तो हमने कल क्या किया था, हमने बुक्स को कंप्लीट कर लिया था। बुक्स हमें कहाँ पे मिलती हैं, नॉर्थ साइड में मिलती हैं। हम बरियल्स पे आ गए थे। बरियल्स हमें कहाँ कहाँ कौन सी साइड पे मिलता है, that we are, uh, we are starting. Okay, so चलिए चलते हैं with the introduction of mine. Obviously मैं पढ़ा रही हूँ तो मेरा तो इंट्रोडक्शन बनता है ना बच्चों। सो चलिए पढ़ते हैं। I am Reema Sheel. I, I am your SST teacher and I have done my master's in politics. I am teaching SST from last 5 years. Okay, तो ये मेरा छोटा सा एक इंट्रो है, ठीक है जी। तो ये मुझे याद रखना और मेरी क्लास में आप आते रहना, right. So what is your chapters progression? Progression क्या है आपके चैप्टर का? We do the explanation first. हम टॉपिक को पहले अच्छे से समझते हैं बच्चों, छोटे-छोटे पार्ट्स में हम समझने की कोशिश करते हैं। उसके बाद हम आते हैं एक्सरसाइज डिस्कशन पे, यानी कि हमारे जो एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं ना, एग्जाम में आ जाते हैं। तो इसके बाद हम करेंगे एक्सरसाइज डिस्कशन, क्योंकि आज हमारा जो चैप्टर है ऑलमोस्ट एक दो टॉपिक छोड़ के ख़त्म हो जाएगा, तो हम थोड़े बहुत क्वेश्चन कर ले लेंगे और थोड़े बहुत हम बाद में लेंगे, राइट। हमारा एक्सरसाइज डिस्कशन हो गया। So now after that we have extra questions. कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें कंफ्यूजन है, थोड़ा सा क्रिटिकल है, तो हम एक्स्ट्रा क्वेश्चन के थ्रू चीज़ों को डिटेल में और बिल्कुल एवर, अ, मतलब शॉर्ट फॉर्म में ना समझने की कोशिश करेंगे, राइट। सो ये हमारा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। So now the next is the word power session. कुछ वर्ड्स यहाँ पे हैं तो वो आपको याद भी रखने हैं और वो इंपॉर्टेंट टर्म्स है, राइट। सो उसको हम समझेंगे। चलिए ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। एक बार प्रीवियस टॉपिक्स का व्यू ले लेते हैं, क्या क्या हमने पढ़ा था। We have done about history, हमने हिस्ट्री देखा, क्या क्या हिस्ट्री में इंक्लूडेड होता है, what is history, past क्या होता है, इवेंट्स क्या होते हैं, what where when how वाले चैप्टर से हमने इसको कनेक्ट किया। हमने वेदास का देखा, वेदास क्या होते हैं, वेदास मीन्स नॉलेज, ठीक है। और हमारे वेद कितने हैं, हमारे 4 वेद हैं जो मैंने आपको बताए थे। सबसे ओल्डेस्ट वेद यानी कि हमारा सबसे पुराना वेद कौन सा है, ऋग्वेद। तो इसके सामने लिख देते हैं ओल्डेस्ट ताकि आपको याद रहे।
संस्कृत। उस समय में जितने भी वेद थे सारे संस्कृत में लिखे जाते थे। और संस्कृत कौन सी होती थी? नॉर्मल संस्कृत नहीं थी, ये हमारी थी वैदिक संस्कृत, ठीक है। वैदिक संस्कृत में जितने भी वेद थे वो लिखे जाते थे, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी और भाषाएं भी थीं जिसमें हमारे वेद लिखे गए हैं, जो हमें मिलती हैं वेदों में, right. How historians had studied the Rigveda. हमारे जो हिस्टोरियंस हैं, हमारे जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, वो ऋग्वेदा के बारे में कैसे पढ़ रहे हैं, वो हम, हमने देखा कि वो किस किस चीज़ों को जानने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी सोसाइटी के बारे में कि वो किस तरीके से क्लैंस में रहते थे, छोटे छोटे ग्रुप्स में रहना उन्होंने स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। और, और हमने क्या देखा, हमने देखा कि आ, वो क्लैंस में लड़ाई होती थी तो वो आपस में लड़ते भिड़ते भी थे, ठीक है। अब लड़ने वड़ने के बाद जो भी उनकी प्रॉपर्टी आती थी वो उसको डिस्ट्रीब्यूट करते थे। प्रीस्ट का बड़ा रोल था, पंडितों का बड़ा रोल, रोल था, ठीक है। नेचुरल चीज़ों की क्या करते थे वो, पूजा करते थे। तो ये सारी चीज़ें हम प्रीवियस वीडियोस में देख सक-, देख चुके हैं। हमने देखा वर्ड्स, यानी कि कुछ वर्ड्स हैं जो आपस में लोग किस तरीके से बात करते थे, क्या जना, ठीक है, विश, ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। स्लेव्स आ गया था, ठीक है, दासी, दासियूज आ गया था। The story of megalithic, megalithic के बारे में हम पढ़ रहे थे और उसी को आज हम कंटिन्यू करेंगे। मेगालिथिक बच्चों हमने देखा था, मेगा-, मेगालिथिक का मतलब क्या था, बिग स्टोन, ठीक है, यानी कि बड़े-बड़े पत्थर हमें मिले हैं कुछ ऐसी साइट से, और जब उनको खुदाई करी गई तो नीचे से क्या निकले, नीचे से निकले भैया स्केलेटन्स, ठीक है। स्केलेटन्स के से हमें हिस्ट्री का पता लगाया और वही हमारी हिस्टोरियंस ने किया और हमें हमारे सामने एनसीईआरटी की बुक रख दी। अब हमने आपके सामने बुक रख दी भैया खोज बीज करके, अब आपको पढ़ना है, ठीक है। तो यही हमारी एनसीईआरटी की बुक है। चलिए, हमारे वेद याद है ना आपको, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। मैं बार बार आपको क्लास में ये डिनोट करवा देती हूँ so that you can remember, ठीक है। ये चार वेद तो मैं आपको बिल्कुल मेमोराइज करवा दूंगी। हमने जो कल देखा था वर्ड टू डिस्क्राइब पीपल में बच्चों, हमने देखा था दो वर्ड, दो मेन लोग थे वहाँ पे, ठीक है। क्या थे वो, एक तो ब्राह्मण्स और एक राजा, ठीक है। अब ये राजा जो थे मैंने आपको बताया था थोड़े नकली टाइप के थे, क्योंकि इनके पास ना महल थे, बड़े-बड़े महल थे, ना ही ये लोग टैक्स कलेक्ट करते थे, ठीक है। उनको राजा इसलिए बोला जाता था बिकॉज ऑफ द प्रॉपर्टी, ठीक है। और लोगों से लड़ाई में वो जीते थे, उनके लीडर जो लीडर था उसी को राजा बोल दिया था। ये राजा ये मत सोचना कि बहुत बड़ा जो होगा उसके पास पैसे वैसे होंगे, ऐसा कुछ भी नहीं था, नकली सा राजा था ये, ठीक है। सो उस टाइम के जो राजा होते थे वो थोड़े से इस टाइप के होते थे, ठीक है। अब सेकेंडली हमने देखा था बड़ा रूल है कि राजा का बेटा ही आगे राज्य संभालेगा, ठीक है, ऐसी प्रथा चल रही है ना, चलती थी आई मीन। तो ये क्या था, ये अगर हम वैदिक समय की बात करें, ठीक है, वैदिक पुराण की बात करें तो उस समय में ये कल्चर नहीं था। क्यों? क्योंकि उस समय हमेशा स्किलफुल लोगों को लिया जाता था, कैसे लोग राज्य संभालेंगे? जिसमें स्किल होगी, जो ब्रेव होंगे, ठीक है, जो आर्मी को संभाल सकते हैं, क्योंकि मेन जो उनका कॉन्सेप्ट था लड़ाई का, ठीक है, दूसरे क्लैन से लड़ाई करना, उनको उनके ऊपर जीत हासिल करना और उनके पैसों को लेके आना, उनकी वेल्थ को, उनकी प्रॉपर्टी को लेके आना और डिस्ट्रीब्यूट करना अपने क्लैंस में, ठीक है। और उनके जो जिस, जिससे वो हारे हैं उनको क्या बनाते थे वो? दास, ठीक है। ये स्लेवरी सिस्टम भी यहाँ पे आ गया था। प्रीस्ट का बड़ा रोल था, यानी कि ब्राह्मण्स, ऑब्वियसली ब्राह्मण जो होंगे वो हमारे पंडित में आएंगे, जितने भी मंत्र और रिचुअल कॉन्सेप्ट्स होते थे वो हमारे ब्राह्मण्स के थ्रू होते थे। नेक्स्ट इज दी, ये राजा भी कभी-कभी ब्राह्मण्स के थ्रू, अ, डोमिनेट किए जाते थे। क्यों? क्योंकि पूजा पाठ ऑब्वियसली इनके जो, अ, सोशल कल्चर से ना, मतलब रिचुअल्स में ज़्यादा बिलीव करना, तो ब्राह्मण्स नहीं होंगे तो who will do the rituals, so they actually depend on the Brahmins, right. हमने ये मैप देखा था, मैं I know मैंने मैप फिल नहीं कर रखा, बट इस मैप के थ्रू मैंने आपको क्या बताया था, जो बच्चों हम बुक्स के बारे में पढ़ रहे हैं, यानी कि हमारे जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, हमारे जो हिस्टोरियंस हैं, जितनी भी उनको बुक्स या फिर ये सारी चीज़ें लिटरली, यानी कि जो आपको रिटर्न सोर्सेज मिला है, ठीक है, वो हमें कहाँ से मिला है, वो सारा का सारा हमें नॉर्थ साइड से मिला है, ठीक है। बट साउथ साइड में अभी भी कोई चीज़ रिटर्न में नहीं मिली, लेकिन वहाँ पे क्या मिला था, we have many burial sites in the south side, ठीक है। साउथ में सिर्फ और सिर्फ बरियल साइट्स मिली हैं। बरियल साइट्स क्या होती हैं, खुदाई करने के बाद बहुत सारे स्केलेटन्स, बहुत सारी ऐसी अजीब-व-गरीब टाइप के रखे हुए पत्थर जिससे उन्होंने हिस्ट्री को जॉइंट किया और चेन के थ्रू बनाते चले गए, ठीक है। अब देखेंगे in south no literary literal, uh, material found, only the burial things were there. अब नॉर्थ साइड में क्या था, developing north side only, only south side moving with the time but not developing. Obviously जो हमारा स्पीड ही चल रही है ती-, 3500 साल पहले की, हम जो बीसीई के बारे में पढ़ रहे हैं, क्या है, बिफोर कॉमन एरा, हम इसके बारे में पढ़ रहे हैं। लेकिन हमने देखा है कि जो नॉर्थ साइड में है, नॉर्थ साइड में तो डेवलप हो रहा है, यानी कि रिटर्न, यानी कि लिख-, लोगों ने लिखना पढ़ना शुरू कर दिया, लेकिन साउथ साइड में अभी तक लि-, अ, रिटर्न सोर्सेज में कुछ भी नहीं मिला। लेकिन ये साथ साथ तो चल रहे हैं, लेकिन ये पिछड़े हुए हैं थोड़े से, राइट। हमने जना और विश के बारे में देखा था, जना और विश कौन होते हैं, ठीक है, वहाँ पे दो लोगों में डिवाइड किया गया था, एक जना और एक विश, ठीक है, और भी सब कैटेगरीज में डिवाइडेड थे, पूरा जना, भारता जना, यदु जना, ये हम कल पढ़ चुके हैं, ठीक है। हमने आर्यंस देखे, आर्यंस की कम्युनिटी धीरे धीरे स्टेबल होनी शुरू हो गई थी। आर्यंस के बारे में हमने पढ़ा, जो वॉरियर्स थे वो आर्यंस में आ गए थे, अब जिनको वो हराते थे वो दास में आ गए थे, यानी कि स्लेवरी सिस्टम हमारा स्टार्ट हो चुका था, ठीक है। ये तो हमने बुक्स के बारे में एक बार रिपीटेशन कर लिया तो आपको मेमोराइज हो गया होगा। Now we have done the megalithic also. Megalithic के बारे में जब हम पढ़ रहे थे हमने देखा कि बहुत बड़े-बड़े इस टाइप के स्टोन्स लगाए जाते थे। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी कि ये बड़े-बड़े पत्थर क्यों लगाए गए, ठीक है, इस टाइप की कब्रें क्या बनाई जाती थी, तो इसके बारे में आज हम सारी की सारी चीज़ें बरियल साइट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए without wasting any time we will start. Uh, the today's first topic is the finding about the social differences.
अब बच्चों हम जानते हैं, मैंने आपको बहुत बार बताया है कि हम सोसाइटी के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। सोसाइटी के बारे में जब हम पढ़ रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि बहुत सारी सोशल डिफरेंसेस आए, यानी कि लोगों में सामाजिक तौर पे लोग किस तरीके से आपस में अलग-अलग तरीके से रहते थे, वो मैं आपको बताऊंगी। अब ये भी चीज़ आप कहेंगे हिस्टोरियंस को ये कैसे पता चला कि उस टाइम के लोग रहते कैसे थे, तो बच्चों सोसाइटी के बारे में सोशल डिफरेंसेस यानी कि ये भी हमें स्केलेटन से पता लगा है। स्केलेटन्स उस टाइम पे बोलते थे नहीं ना, तो स्केलेटन्स के बोलते नहीं थे, उन्होंने उनसे एक तरीके से जिस तरीके से उनको रखा गया उस तरीके से हिस्टोरियंस ने और आर्कियोलॉजिस्ट ने कॉन्सेप्ट बिठाया कि भैया ये ऐसे है, तो इस तरीके से उनके बीच में क्या था, सामाजिक तौर पे भेदभाव एक तरीके से किया जाता था। देखते हैं कैसे। आर्कियोलॉजिस्ट फाउंड स्केलेटन, ये तो हमें पता है कि आर्कियोलॉजिस्ट को बहुत सारे स्केलेटन्स मिले बरियल साइट्स पे, यानी कि जहाँ पे खुदाई करी गई वहाँ पे बहुत सारे स्केलेटन्स उनको मिले, right. Archaeologist think that the objects found with the skeleton probably belong to the dead person. Obviously अगर कब्र खोद, कब्र है उसके अंदर स्केलेटन मिला है, उसके साथ मैंने आपको बताया था ना लाइफ आफ्टर डेथ का कॉन्सेप्ट, उस टाइम के लोगों को क्या लगता था कि अगर लोग मर गए हैं तो उसके बाद भी उनकी लाइफ है, तो उनके साथ क्या कभी-कभी पॉट्स रखे जाते थे, ठीक है, कभी-कभी वहाँ पे गोल्ड रखे जाते थे, ठीक है, फ्रूट्स रखे जाते थे, यानी कि खाने पीने की चीज़ें तो भैया अंदर बहुत पार्टी टाइप की चलती थी, right. So archaeologist think that the objects found with the skeleton belong to the dead person. Obviously इसमें हिस्टोरियंस ने क्या ज्वाइन किया कि जो उनका सामान उनके साथ रखा जाता था वो उन्हीं का होगा या फिर उससे किस तरीके से वो कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे। Sometimes more objects were found in, in one grave, uh, than in the another. अब यहाँ पे इन्होंने कॉन्सेप्ट जोड़ा कि कुछ-कुछ जगहों पे, कुछ-कुछ साइट्स पे जो बरियल, जो स्केलेटन्स मिले, ठीक है, वहाँ पे किसी के साथ तो थोड़ा सामान था, जैसे किसी के साथ भैया बर्तन, चीज़ें मिल गई, ठीक है, थोड़े बहुत खाने पीने की चीज़ें मिल गई, लेकिन कुछ-कुछ ऐसे स्केलेटन्स थे जिसके साथ, जिसके पास सोने चांदी की चीज़ें, बट ठीक है, बड़ी-बड़ी प्लेट्स और बहुत ही स्पेशलाइज तरीके की कब्र जो होती थी वो मिली। तो इसमें से हिस्टोरियंस ने क्या ज्वाइन किया, सामाजिक तौर पे जैसे हमारा बड़ा कास्ट सिस्टम चला था ना उस टाइम पे, जैसे राजा महाराजा होंगे तो उनकी पता चल रहा है कि इस टाइप के जो लोग होंगे बड़े इंपॉर्टेंट पीपल थे, तो इसलिए वहाँ पे ज़्यादा वैल्यूएबल चीज़ें मिली हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब ये वाला मैप आप देख लीजिए, ठीक है, इसमें हम पढ़ने वाले हैं ब्रह्मगिरी के बारे में, ठीक है। ब्रह्मगिरी कहाँ पे है बच्चों? Brahmagiri is in the Karnataka, border of Karnataka and Andhra Pradesh, ठीक है, एपी, राइट। सो इन दोनों के बॉर्डर पे ये ब्रह्मगिरी की बरियल साइट है, ये बरियल साइट है, ठीक है, ये स्टेट नहीं है, ये बरियल साइट है, ठीक है। इस जगह पे बहुत सारे हमें अवशेष एक तरीके से मटेरियल्स मिले हैं, ठीक है, स्केलेटन्स के। अब इसकी इंपॉर्टेंस के बारे में देखेंगे, यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें स्पेशलाइज तरीके से मिली है। One skeleton was buried with 33 gold beads, यानी कि एक जो स्केलेटन दफनाया गया उसमें तैतीस यानी कि थर्टी थ्री सोने के बीड्स मिले हैं, ठीक है। तो बड़े सोना चांदी आ गया। तो टू स्टोन बीड्स, दो पत्थर के स्टोन के बीड्स मिले हैं। फोर कॉपर बैंगल्स, कॉपर ये नहीं कि हमारे लिए कॉपर है तो धातु वो हमारे लिए यूज नहीं होगा, उनके लिए बड़ा वैल्यूएबल था, ठीक है। Four copper bangles, one conch shell, ठीक है, उस टाइम का जो currency that is one conch shell. That means कि ये हमें चीज़ें क्या बताती है, the skeleton was of some important person, maybe any of the राजा महाराजा, ठीक है, उनके जो लीडर होंगे उनकी हो सकती है, ठीक है, उनके कोई इंपॉर्टेंट पर्सन होंगे उनकी हो सकती है। So these skeletons tells us, और हिस्टोरियंस ने इस तरीके से इस चीज़ को काउंट किया। अब देखते हैं आगे, other skeletons only have pots. एक तरफ तो जो स्केलेटन है उसमें हमें सोना चांदी मिल रहा है और दूसरी तरफ सिर्फ छोटे छोटे पॉट्स वगैरह मिल रहे हैं, ठीक है। पिक्चर देखो, ये पिक्चर देख रही है, देखिए चारों तरफ जो है ये, ये स्केलेटन हमें ब्रह्मगिरी में मिला है। ब्रह्मगिरी जगह है, बरियल साइड है, ठीक है। इस साइड में हमें जितने भी स्केलेटन्स मिले वो डिफ्रेंशिएट था। कैसे, एक तरफ तो यहाँ पे सिर्फ पॉट रखा है, ठीक है, सिर्फ पानी वानी रख दिया होगा, कुछ होगा बर्तन उनका, और एक तरफ पूरा सोना चांदी से लदे हुए इस टाइप के स्केलेटन्स हमें मिले हैं। दैट मीन्स कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लोग थे और ये हो सकता है नॉर्मल लोग हों या फिर वहाँ के सिटीजन हो, ठीक है। तो ये हमें एक तरीके से सोशल डिफरेंसेस क्या बताते हैं, ये सामाजिक तौर पे लोगों में भेदभाव था वहाँ पे, उस टाइम पे भी लोगों की मेंटालिटी इतनी डेवलप हो चुकी थी, ठीक है बच्चों। सो ये हमने देखा। अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, these find suggest that there are some difference in the status among the people who were buried. क्या बोल रहा है ये स्टेट, ये लाइन ये हमें बता रहा है कि भैया उस टाइम के लोग जो दफनाए जाते थे वो अकॉर्डिंग टू स्टेटस, यानी कि लोगों के इकोनॉमिक आर्थिक तौर पे वो कैसे थे उस हिसाब से उनको दफनाया जाता था। तो ये हमें चीज़ें अवशेष मिले हैं। याद रखना, हम पढ़े स्केलेटन के बारे में नहीं पढ़ रहे, हम पढ़ रहे हैं बरियल साइट के बारे में। कौन सी बरियल साइट? भरम ब्रह्मगिरी के बारे में पढ़ रहे हैं जो कि कर्नाटका और आंध्रा में है। और उसकी इस साइड की स्पेशलिटी इसलिए आपकी बुक में इसलिए स्पेशली दे रखा है, क्यों हमें भीमबेटका के बारे में नहीं दिया, क्योंकि क्यों हमें और, और जगहों के बारे में नहीं दिया, स्पेशली इसके बारे में, क्योंकि यहाँ पे ये डिफरेंसेस हमें मिले हैं। सम वर रिच, अब हमें क्या बताता है कि कुछ लोग हो सकता है रिच हो, ठीक है, कुछ लोग पुअर हो, ज़्यादा पैसे ना हो तो इसलिए एक मटका वटका रख दिया, बस हो गया उनका जो जितना भी सामान था, ठीक है। सम चीफ्स, चीफ्स में ही सम मे भी हो सकता है वो लीडर हो, अदर फॉलोअर्स, और उसके साथ साथ उसके फॉलोअर्स हो तो थोड़ा बहुत सामान वहाँ पे भी रख दिया हो। तो ये हमें चीज़ें बताती हैं ब्रह्मगिरी की स्पेशल स्पेशलिटी ये है, ठीक है जी। तो ये हमने पिक्चर्स देख ली, ठीक है, क्लियर है। अब आगे चलते हैं, ठीक है। ये पिक्चर बच्चों देख लो। अब मैंने आपको बताया था मेगालिथिक, ये जो मेगालिथिक है इसका नाम क्या है? मैंने आपको बताया था लिथिक का मतलब होता है स्टोन, ठीक है, और मेगा, मेगा मीन्स बड़े बड़े पत्थर। अब नीचे तो दफना दिया, अब पता कैसे चलेगा कि ऊपर पत्थर है, ठीक है, नीचे दफनाया गया है। तो इस टाइप से बच्चों निशानी लगाई जाती थी उस टाइम पे कि इतनी जगह पे एक इंपॉर्टेंट पर्सन, इंपॉर्टेंट पर्सन होगा तो मे बी वहाँ पे डिजाइनिंग करी जाती होगी, ठीक है। अभी मैं इसके बारे में आपको बताऊंगी आगे। तो आप सिर्फ इतना जान लो कि ये निशान जो है एक तरीके से साइन था, ठीक है, नीचे कोई दफनाया गया है, ये उसका साइन था। अब ये क्यों था, कैसे था, मैं आपको आगे बताऊंगी, सिर्फ इतना आप आउटलाइन जान लीजिए। ये एक पिक्चर है जहाँ पे ऑर्नामेंट्स बनाए गए हैं, दोनों को साथ रखा गया है। दैट मीन्स दिस शोज, इसमें ये जोड़ा गया कि maybe they were husband and wife, that's why they are buried together, ठीक है। ऐसा हो सकता है ये रिलेटिव्स हो, क्लोज रिलेटिव्स हो, इसलिए साथ में है। प्लस यहाँ पे ऑर्नामेंट्स थे तो ये बताते हैं कि ये बहुत ही रिच होंगे या फिर लीडर होंगे या फिर किसी स्पेशल तरीके से, मतलब स्पेशली कुछ इन्होंने किया होगा, दैट्स वाई इनके पास सारे ऑर्नामेंट्स रखे गए हैं, राइट। नेक्स्ट, आपने इजिप्ट की वो देखिए कौन सी मूवी थी, अ, इजिप्ट के बारे में जहाँ पे बताया है, ठीक है, ममीज, द ममीज, उसमें आपने देखा होगा जो दफनाया जाता था उसमें बड़े सोना चांदी और कड़े वड़े मिलते थे, तो वो यही कॉन्सेप्ट है, सेम उससे जोड़ लो, ठीक है। नेक्स्ट इज दी, नेक्स्ट जो आपका टॉपिक है वो इसी टॉपिक से रिलेटेड है। Were some burial spots meant for certain family, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछ रहा है क्या जो बरियल स्पॉट्स थे उससे हमें उनके परिवार के बारे में कुछ पता लगता है? तो the answer is big yes, yes पता लगता है। कैसे, मैं आपको बताती हूँ। मेगालिथिक हमने देख लिया, मेगालिथिक का मतलब क्या था, मेगा इज बड़े बड़े एंड लिथिक इज स्टोन, ठीक है। हम यहाँ पे स्टोन्स के बारे में पढ़ रहे हैं क्योंकि स्टोन से ही हमें पता चला कि नीचे कुछ है, ठीक है, नीचे कुछ है। जब उसको अर्थ को डिग किया, खुदाई करी, तो नीचे स्केलेटन्स निकल के आए, सोना चांदी निकल के आया, ठीक है। अब इन्हीं ची-, इन्हीं जो मेगालिथिक को ही बच्चों एक और वर्ड से जाना जाता है, सिस्ट। अगर आपसे कुछ पूछे सिस्ट क्या है, तो सिस्ट का सिंपल मीनिंग है मेगालिथिक, यानी कि पुराने टाइप के जो प-, पुराणिक मध्यकाल के हमारे जो स्टोन है उसी को हम सिस्ट बोलते हैं। अब ये सिस्ट किस लिए यूज होते थे, यानी कि स्टोन्स है वो किस लिए यूज होते हैं, यूज्ड फॉर बरियल्स। आप देखेंगे डिजाइन करा गया है, तो आसपास जो है वो बड़े बड़े कब्र तो खोद दी, ठीक है, इसमें दफना दिया, ठीक है, बड़ा बड़ा आसपास पत्थर क्यों रखे हैं? अब इससे हमें क्या इंडिकेशन मिलता है, what does this indicate, this is my question. क्या आप बता सकते हैं कि क्या इंडिकेशन इस पत्थरों से मिलता है, क्या वो बताना चाहते हैं इन साइट्स के बारे में? तो बहुत कुछ बच्चों बताना चाहते हैं वो इन साइट्स के बारे में। क्या, आइए चलिए देखते हैं। People perhaps belonging to the same family were buried in the same place, though not at the same time. अच्छा, एक बार पिक्चर पहले की देखते हैं।
आप ये पिक्चर देख रहे हैं, एक स्केलेटन यहाँ रख दिया, एक को यहाँ रख दिया, ठीक है। ये क्या दिखाता है आपको, मैंने आपको बताया ये सेम फैमिली के हैं। उस टाइम का सबसे बड़ा रूल था कि अगर एक फैमिली, जैसे दादाजी की डेथ हो गई तो उनको दफना दिया, ठीक है। अब कुछ सालों बाद, ऑब्वियसली साथ साथ में तो होंगे नहीं, कुछ सालों बाद जब उनके बेटे की डेथ हुई तो उसको भी उसी जगह पे दफनाया गया, ठीक है। जब उनके बेटे की बेटे की डेथ हुई तो उनको भी उसी जगह पे दफनाया गया। तो ऐसे एक के ऊपर एक डालते रहते हैं वो, ठीक है, या तो साथ साथ में रखेंगे या तो एक के ऊपर एक डालते रहेंगे, ठीक है। तो people perhaps belonging to the same family were buried in the same place though not at the same time. Same time में नहीं, पर सेम जगह पे जरूर दफनाते थे। सेम टाइम कैसे होगा, दादा और पापा में तो फर्क होगा ना, ठीक है। तो सेम टाइम नहीं होता, बट सेम प्लेस पे दफनाना वहां पे जरूरी था अगर आप एक ही परिवार के हैं तो। So the bodies of those who died later were brought into the grave through portholes. अब यहाँ पे पोर्ट होल्स को समझना बच्चों। अब भैया यहाँ पे तो चलो ठीक है, समझ लिया कि हम ये जो मेंबर्स होंगे सेम फैमिली के होंगे, ठीक है, लेकिन दादाजी की डेथ हुई, उनको दफना दिया। अब भैया दूसरी के दोबारा खुदाई करेंगे स्केलेटन के साथ में, फिर दोबारा गड्ढा बनाएंगे, फिर उसके में डालेंगे, नहीं, यहाँ पे पोर्ट होल्स बनाए जाते थे। अब पोर्ट होल्स में सीधा जो डेड बॉडी है वहां पे यहाँ पे धक्का दे दिया, जाओ भाई अंदर अपने दादाजी के पास, उनके उनकी जगह पे जाइए, ठीक है। तो ये उनका कॉन्सेप्ट था। This is called the port holes, ठीक है। इन होल्स से the dead body was sent to the grandfathers, मतलब जो उनके एंसेस्टर्स थे वहां पे उनको भेज दिया, ठीक है। तो ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है पोर्ट होल्स का। स्टोन सर्कल्स, अब सबसे जो मेन पॉइंट आता है स्टोन सर्कल। ये स्टोन से जो आसपास कब्रों के सर्कल बनाए जा रहे हैं, इसका क्यों एक बड़ा क्वेश्चन है, क्यों डिजाइनिंग करी जाती है? ठीक है मर गए दफना दिया, आप डिजाइनिंग क्यों कर रहे हैं? डिजाइनिंग बच्चों बोल्ड बोल्डर्स और ये जो स्टोन लगाए जाते हैं, इसका मतलब है probably this is a sign post. अब दादाजी मर गए, वहां पे दफना दिया, अब बेटा बेटा मर गया तो उसको दफनाने के लिए पता तो चलना चाहिए कि कहाँ पे उनकी हमने डेड बॉडी को बरी करा है, ठीक है, उसी साइड पे दोबारा डालेंगे ना, तो इसलिए वहाँ पे स्टोन्स कोई साइन लगाया जाता था ताकि वो निशानी बनी रहे इस साइड पे हमारी फैमिली है, यानी कि फैमिली का एक तरीके से और टैग वहाँ पे लगाते थे कि ये इस फैमिली का बरियल प्लेस है, ठीक है। तो समझ रहे हो फैमिली स्टोन्स क्यों लगाए जाते हैं, डिजाइनिंग इसलिए करी जाती है ताकि उनके फैमिली के वहाँ पे एक निशानी बन जाए कि ये प्लेस हमारा है, यहाँ पे हमारी फैमिली का जो भी मरेंगे तब उनका दफनाया जाएगा। So this is the concept about the, हम बहुत आगे चले गए। So this is the concept about the port holes and the sign post. So stone circle के बारे में एक पॉइंट क्लियर हो गया आपको कि वहां पे साइनिंग के लिए, साइन पोस्ट के लिए वहां पे बरियल साइट पे स्टोन्स लगाए जाते थे। Second, so that people could return where whenever they wanted. अब यहाँ पे देखा गया है कि जब भी अगर उनको वापस आना हो तो साइन पोस्ट लगा दिया। तो ये कॉन्सेप्ट बहुत ही अजीब सा ही है, उस टाइम के लोगों की सोच ऐसी थी। तो ऐसा नहीं है आप सोचेंगे भैया ये कैसी सोच है कि धक्का दे दिया खाली बॉडी को, जाओ अपने दादा के पास। तो उस टाइम के लोगों को बच्चों आप अपने साथ कंपेयर नहीं कर सकते। They have different mentality, they have different concepts, उनके कॉन्सेप्ट्स अलग थे, उनके हर क्राइटेरिया अलग था, राइट। सो ऐसा मत सोचना कि पागल थे या कुछ, उनके अलग अलग विचार थे, वो इतने आपकी तरह टेलीकास्ट करके नहीं पढ़ रहे थे, they are not that high tech, right. So this is the concept about the burial of Brahmagiri, right. Next हमारा जो बरियल साइट है that is इनाम गांव, ठीक है। अगर इसको समझ लोगे तो आपको पढ़ाई में अच्छे मार्क्स के थ्रू बहुत बड़ा इनाम मिलेगा, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। इनाम गांव के बारे में पढ़ेंगे। इनाम गांव भी एक हमारा बरियल साइट है, यानी कि यहाँ पे भी बहुत सारे अवशेष हमें मिले हैं, एक तरीके से बहुत सारे मटेरियल्स मिले हैं, बहुत सारे स्केलेटन्स मिले हैं जो हमें बहुत सारी हिस्ट्री को कनेक्ट करते हैं, बहुत सारी हिस्ट्री बताते हैं। इनाम गांव कहाँ पे है? इनाम गांव बच्चों इसका एक बार रेंज देखते हैं कहाँ पे है। It is a it is a side on the river Ghod. Ghod एक नदी है, ठीक है। नदी कहाँ पे है देखते हैं। यहाँ से आती है बच्चों कावेरी नदी, ठीक है, कावेरी नदी, और यहाँ से आती है आ, भीम नदी, ठीक है। भीम नदी और कावेरी नदी के पॉइंट पे है आ, आपका इनाम गांव, राइट। इनाम गांव घोड़ की ट्राइब्यूटरी, ट्राइब्यूटरी क्या होता है? जहाँ पे दो रिवर मिलती हैं, that is called the tributary of the Bhima, ठीक है। It was occupied three six hundred and two seven hundred years ago. इसका टाइम पीरियड बताया है, जो मैंने आपको टाइम लाइन बताई थी ना पूरी कि हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं। ये हमारा ज़ीरो है, यानी कि बर्थ ऑफ जीसस क्राइस्ट, इसके बाद का एरिया हमारा एडी में आएगा, दैट इज एनो डोमिनी, इसको हम कॉमन एरा बोलते हैं जिसमें हम जी रहे हैं, ठीक है। उसके पहले का हमारा बीसीई में आएगा, that is before common era, ठीक है। हम पढ़ रहे हैं, हमारा इंडस सिविलाइजेशन हमारा खत्म हो गया था 1600 में, उसके बाद हमारे बुक्स लिखी गई थी, तो हम जो पढ़ रहे हैं वो दोबारा से स्टार्ट कर रहे हैं, दैट इज पैंतीस हज़ार साल पहले से स्टार्ट कर रहे हैं और तब की कहानी पढ़ रहे हैं। तो ये जो हमें इनाम गाँव मिला है ये थर्टी सिक्स हंड्रेड से लेकर ट्वेंटी सेवन हंड्रेड के बीच में मिला है, एग्जैक्ट नहीं बता सकते। सो एग्जैक्ट हम इसका क्राइटेरिया नहीं बता सकते बिकॉज uh, किसी को भी हम गेस uh, नहीं कर सकते ना कि उसका एग्जैक्ट क्या होगा, राइट। तो इनाम गांव में बच्चों हमें क्या क्या मिला है? Adults were generally buried in the ground, laid out straight with the head towards the north. अब यहाँ के जो गांव हैं, जितने भी स्केलेटन्स वगैरह चीज़ें यहाँ पे मिली हैं, वहाँ का एक कॉन्सेप्ट था कि उनका जो हेड होगा, जो भी डेड बॉडी स्केलेटन मिला है, सबके हेड नॉर्थ साइड पे थे, यानी कि ये उनका एक अलग विचार था कि सर जो होगा वो नॉर्थ साइड पे होगा और बाकी की बॉडी आपकी साउथ साइड को बिलोंग करेगी। So adults were generally buried in the ground, laid out straight, सीधे और हेड टुवर्ड्स द नॉर्थ। ये याद रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपके शॉर्ट में जरूर आएगा।
Some burials are within the houses. अब ये भी एक अलग चीज़ है, ठीक है। कुछ कुछ जो बरियल साइट्स थी वो हमें घर के अंदर ही मिली है, यानी कि घर के अंदर ही लोगों को दफनाया जाता था, ताकि ऐसा माना जाता है, इसमें से जो कॉन्सेप्ट निकल के आया कि वो हमेशा हमारे साथ रहेंगे, ठीक है। तो उस तरीके से सोचो, पुरानी तरीके से, अपने तरीके से नहीं। Vessels that probably contain food and water were placed with the dead. अब बहुत सारे डेड बॉडीज के साथ इस टाइप के बहुत सारे मटके टाइप के मिले हैं, ठीक है। इसमें किसी में ऐसा, ऐसे कुछ पार्टिकल्स मिले हैं जो बताते हैं कि इसमें पानी या फिर ग्रेन्स यानी खाने पीने की चीज़ें रखी जाती थी। So this was also one of the concept about Inamgaon. Speciality क्या है? सबसे बड़ी स्पेशलिटी इनाम गांव की जो सबसे बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पे मिली है, one man was buried in a large legged clay jar in the courtyard of five room houses. पांच कमरों का रूम था, ठीक है, पांच, पांच कमरों का एक घर था, उसमें एक कोर्टयार्ड था, बड़ा खुला मैदान था, मतलब कोर्टयार्ड समझते हो, वरांडा टाइप का। वहां पे एक बहुत बड़ी कब्र में, इस टाइप की कब्र में एक इंसान को दफनाया गया था। तो that means कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा कि इतनी बड़ी तो उसके लिए कब्र कब्र बनाई है। It is one of the largest house. ये वहाँ उस जितने भी कब्रें मिली हैं, जितने भी वहाँ पे बरियल साइट्स हैं, उसमें सबसे लार्जेस्ट ये था। तो this is one of the very important site. This house also had a granary. अब यहाँ पे तो सिर्फ और चीज और जगहों पे सिर्फ छोटे-छोटे मटके रख दिए, यहाँ पे पूरी की पूरी ग्रैनरी थी। ग्रैनरी समझते हो, जहाँ पे अनाज वगैरह स्टोर करा जाता है, ठीक है, वो ग्रैनरी होती है। तो यहाँ पे स्पेशली ग्रैनरी भी थी, ठीक है, उनके लिए। The body was placed in a cross leg position. अब इसका कॉन्सेप्ट, अ, समझ नहीं आया, बट ऐसी चीज़ें निकल के आई हैं कि वहाँ पे जो, अ, बॉडी थी, they have cross leg, right. So maybe the concept उनके हिसाब से अब, अ, ये हमें बुक में मिला है, राइट। तो इसका मैं आपको, अ, निर्णय नहीं बता सकती किस तरीके से ये मिला है। अब एक और चीज़ इनाम गांव की बहुत ही स्पेशल है, archaeologist have found seeds of wheat, ठीक है, वीट, गेहूं, barley, rice, pulses, millets, peas, sesame, ठीक है, ये सारे के सारे कण वहां पे मिले हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या बताती है कि लोग बहुत ही ज़्यादा एडवांस हो गए थे, यानी कि एग्रीकल्चर वहाँ पे था, पुराने टाइप के तो थे लेकिन वहाँ पे एक तरीके से सेटल्ड लाइफ, मैंने हाँ, मैंने आपको हंटर गैदर पढ़ाया था ना, उस तरीके से नि-, आगे निकल के आओ, तो वो हंटर यानी कि एग्रीकल्चर लाइफ की तरफ थे। Bones of number of animals, बहुत सारे जानवरों की बोन्स वहाँ पे मिली है, that means rearing था वहाँ पे, लोग पशुपालन की तरफ भी थे, ठीक है। Now they may have been use food, ठीक है, उनको एज अ फूड वो यूज करते थे। These include cattle, buffalo, goat, sheep, ये सारे जितने भी मैंने आपको एनिमल्स दिए हैं आपकी बुक में एग्जैक्ट लिखे हैं। So these all the animals are there and the rearing process is very famous there, ठीक है जी।
Now next is the there is evidence of fruit such as ber, amla, jamun, ठीक है, ये आपके आज के टाइम पे भी बड़े फेमस है, ठीक है। Ber, amla and jamun are the very famous today also. Dates also there, खजूर वहाँ पे होता था, तो ये उनका फूड कल्चर एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये उनका फूड कल्चर था। सो, ये थी हमारे इनाम गाँव की कुछ चीज़ें। तो यहाँ तक हमारा जो ये टॉपिक है बच्चों यही यहीं तक है, ठीक है। इसके बाद हम जो चीज़ करेंगे वो क्विज करेंगे। तब तक एक बार आप थोड़ा सा रिकॉल कर लीजिए इनाम गांव और ब्रह्मगिरी, ठीक है। दो चीज़ें याद रखना, दोनों की अलग-अलग इंपॉर्टेंस है, दोनों की अलग-अलग इंपॉर्टेंस को आपको याद रखना ज़रूरी है, because this will definitely come into your exam. So you must have to remember कि इनाम गांव में क्या चीज़ स्पेशल मिली थी। जैसे कि मैंने आपको ये कोर्टयार्ड वाली चीज़ें बताई कि बहुत ही स्पेशल इंसान की इस टाइप की कब्र मिली, ठीक है। एक बहुत बड़ा कमरा था जहाँ पे पांच और कमरे थे, तो वहाँ पे ये चीज़ मिली है। क्रॉस लेग का कॉन्सेप्ट हमें समझ नहीं आया तो इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन भी नहीं किया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं आप क्विज पे। The quiz for today is in which region was the Rigveda composed? North east, north west, north south, west and south. Next, when the dead body was buried with gold beads, it meant the dead man was poor, king, rich man, none of these. The evidence of which fruits were found? Mango, ber, amla, jamun, apple, all of these. Next, megalithic are found in South India, Northeast, Kashmir, all of these.
Next, stone circles or boulders on the surface were used to indicate the exact place of burial, tells nothing on nature present. None of these. Done with the quiz. Now we will have the answers बच्चों. अब लेते हैं answers. In which region the Rigveda composed? कौन से रीजन में ऋग्वेदा कंपोज हुआ है? That is in north east. ठीक है, ये हमने डिस्कस किया है। When the dead body was buried with gold beads, uh, it means the dead man was obviously जो डेड मैन है वो क्या कंसिडर किया जाएगा? Rich man. किंग का प्रूफ तो नहीं मिला, हम नहीं कह सकते कि वहाँ पे राजा था नहीं था, क्योंकि हमने ब्राह्मण्स और वो वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा है तो उसमें राजा नहीं निकल के आया, ठीक है। लेकिन रिच मैन का कॉन्सेप्ट ज़रूर निकल के आता है। Maybe the property was belong to him और वो एक लीडर कंसिडर किया जाता होगा, इसलिए वहाँ पे क्या बहुत सारे सोना चांदी प्राप्त हुए हैं। The evidence of which fruit, ये मैंने आपको अभी अभी रिसेंटली बताया था, तो मैंगो एप्पल तो नहीं मिला, बट वे बेर, आंवला, जामुन एंड डेट्स, ठीक है, are found there. Megalithics were found in, एक बार देखते हैं, हमारा जो इंडिया का मैप आता है वो इस टाइप का आता है कुछ नीचे से। सो, यहाँ पे हमें मिले हैं नॉर्थ साइड पे, we got the written written articles, ठीक है, हमें यहाँ पे ऋग्वेदा ये सारी चीज़ें हमें इस साइड से मिले हैं। बट यहाँ पे हमें और साउथ इंडिया में कश्मीर में कहाँ कौन सी जगह थी? कश्मीर में थी बुर्जोहम, ठीक है, याद है ना आपको, याद रखना वो नाम, बुर्जोहम हमें कश्मीर से मिला है, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट में भी हमें चीज़ें मिली हैं। So that means all of these, ये सारे जितने भी जगहें हमें बताई है यहाँ पे सब जगह पे मेगालिथिक की चीज़ें मिली हैं। स्टोन सर्कल और boulders on the surface are used to indicate the exact place of burial. जो स्टोन्स की डेकोरेशन वहां पे की जाती थी, दैट इज टू दी निशानी लगाना, ठीक है, वो क्या था हमारा साइन पोस्ट था, साइन लगाना कि यहाँ पे हमारी फैमिली है, तो यानी कि जब हमारे और भी लोगों की मृत्यु होगी तो वो यहाँ पे बरी करे जाएंगे, ठीक है। So that was an indication. So this is all for today. हमने आज की क्लास यहीं पे एंड uh, करते हैं। So what we learn today बच्चों, we have learn the social differences. हमें स्केलेटन से वहाँ के जो सामाजिक तौर पे भेदभाव किए जाते थे वो हमें पता लगे, ठीक है, किसके पास सोना मिला, किसी के पास सिर्फ एक मटका मिला, तो वो सारी चीज़ें हमें उस उस टाइम के लोगों की मेंटालिटी के बारे में बताता है।
स्पेशल बरियल साइट्स के बारे में हमने देखा, ठीक है। हमने कौन कौन सी साइट यहाँ पे देखी, we have seen Inamgaon, Brahmagiri, ये सारी चीज़ें हमने देखी अबाउट इनामगांव एंड ब्रह्मगिरी, और दोनों की अपनी अपनी स्पेशलिटी थी जो मैंने आपको कहा है कि याद रखना, ठीक है। And the last we have done the quiz. So this is all for today. Previous में मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे थे। फोर वेदास हमने पढ़ा था, फोर वेदास कौन से होते हैं we have discussed. Now how the wealth is distributed after battle, कैसे करके वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता था ये हमने पढ़ाया था आपको। वेल्थ सबसे पहले लीडर रखता था, ठीक है, लीडर के बाद प्रीस्ट पे जाती थी, यानी कि जो वहाँ के पंडित और ब्राह्मण्स होते थे वहाँ पे, उसके बाद आम लोगों में थोड़ी बहुत डिस्ट्रीब्यूट की जाती थी। So that was the wealth distribution after the battle. So मैंने, मेरा आज का होमवर्क बच्चों है जो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, what are the occupations at Imam Inamgaon, ठीक है, इनाम गांव में क्या क्या ऑक्यूपेशंस थे, क्या क्या लोग काम करते होंगे। On which river Inamgaon situated, कौन सी नदी पे इनाम गांव बसा है, ठीक है। तो ये हमारे आज के होमवर्क के क्वेश्चन है। इसी के साथ ही बच्चों आज की क्लास खत्म करते हैं। आर नेक्स्ट क्लास, अब आपका चैप्टर में जो है ना खाली दो, आ, दो आपके एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के जो टॉपिक्स हैं वो रह गए हैं और थोड़े बहुत कल क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। And then last with we have the quiz. So this is all for today. Thank you for coming to the session. I hope आज के जो टॉपिक है वो आपको समझ आए होंगे। So thank you and have a nice day.